नमस्कार दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साइड में बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ, जिससे घमासान से जुड़ी हर ताज़ा अपडेट्स आप तक सबसे पहले पहुँचे।
पूरे देश में इन दिनों एक ऐसा गिरोह सक्रिय हो गया है जो सिम को स्वैप करके आपके खाते से पैसे उड़ा देता है। जी हाँ, जैसे जैसे ऑनलाइन पेमेंट बढ़ते जा रहे हैं, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड की सुविधाएँ बढ़ती जा रही हैं और बैंक भी ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के लिए लोगों को प्रेरित कर रही है। ऐसे में साइबर क्राइम के अपराधी भी लोगों का फ़ायदा उठाने के लिए सक्रिय हो गए हैं। ये तमाम लोग ऑनलाइन धोखाधड़ी करने लगे हैं। इनका टारगेट रहते हैं ऐसे लोग जो तकनीक के बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं रखते और उन्हें बहुत ही आसानी से बेवकूफ़ बनाकर उनके खाते से, यानी डेबिट कार्ड से, क्रेडिट कार्ड से लाखों रुपए उड़ा दिए जाते हैं। आए दिन महानगरों में इस तरह की घटनाएँ बढ़ती ही चली जा रही है और लोगों को बेहद आसानी से इसका शिकार बनाकर उनकी मेहनत की कमाई को उड़ा लिया जाता है। पता चला है कि देश में कई ऐसे गिरोह बन गए हैं जिनके द्वारा साइबर क्राइम का अपराध किया जाता है और इसे उन्होंने सुनियोजित ढंग से करना शुरू कर दिया है। आमतौर पर ये किसी भी नागरिक को या किसी भी व्यक्ति को फ़ोन कर कर यह बोलते हैं कि बैंक द्वारा आपसे ये ये जानकारी मांगी जा रही है। बैंक के माध्यम से जानकारी मांगकर ये उनसे एटीएम नंबर मांगते हैं। एटीएम नंबर के बाद उस पर जो ओटीपी आता है, ओटीपी की मांग करते हैं और ओटीपी के आधार पर पता चलता है कि थोड़ी ही देर में खाते से सारे पैसे उड़ा लिए गए हैं। जी हाँ, इस तरह की वारदातें आए दिन लोगों के साथ बढ़ती चली जा रही है, जिनकी खबरें अखबारों में छपती रहती है। तो कुल मिलाकर इसमें सबसे बड़ी सावधानी वाली बात यही है कि आप कभी भी एटीएम कार्ड का नंबर किसी भी व्यक्ति को न दें। अगर आपसे बैंक कोई जानकारी मांगती भी है तो वह जानकारी पहले आप बैंक की शाखा में जाएँ और बैंक की शाखा में संबंधित अधिकारी से मिलें और फिर उसे यह बताएँ कि क्या आपने वास्तव में जानकारी मांगी है, क्योंकि बैंक एटीएम संबंधी कोई जानकारी नहीं माँगता।
दूसरी बात यह है कि एटीएम का नंबर देने के बाद अगर मान लीजिए आपके पास यह भी बात आती है कि ओटीपी दे दीजिए, तो ओटीपी तो भूल कर मत दीजिए, क्योंकि वह आपकी अंतिम भूल होगी। ओटीपी देने के बाद तो दुनिया की कोई ताकत आपके खाते में से पैसा उड़ाने से किसी को रोक नहीं सकती। इन दोनों सावधानियों को अगर आप बरतते हैं तो फिर आपके लिए सबसे बड़ी सुविधा यह हो जाएगी कि आप अपना पैसा साइबर क्राइम करने वाले लोगों से बचा सकते हैं।